नमस्कार, स्वागत है OUSRHH की इस व्याख्यान श्रृंखला में और प्रवासी भारतीयों के इतिहास को आगे बढ़ाते हुए उनके बारे में जो मिथक उपनिवेशवादी इतिहासकारों ने बनाए उन्हें चुनौती देते हुए मैं इस व्याख्यान में कुछ ऐसे तथ्यों का जिक्र करूंगा जो औपनिवेशवादी इतिहास को धराशायी कर देता है। एक बात याद ध्यान रखिए, एक इतिहासकार के लिए इतिहास के स्रोत ढूंढते हुए और इतिहास की व्याख्या करते हुए बहुत पैनी दृष्टि से तथ्यों को देखना होता है। विशेष तौर से जब हम मौखिक इतिहास की बात करते हैं या जब सरकारी दस्तावेजों को देखते हैं, क्योंकि सरकारी दस्तावेजों में जो राष्ट्रभक्त हैं, देश की आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं या शोषण के विरुद्ध लड़ रहे हैं, उन सबको जो है षड्यंत्रकारी, राजा के विरुद्ध, इस तरीके की उपमाएं अंग्रेज देते थे या क्रिमिनल बता देते थे। और इसी प्रकार से मौखिक इतिहास, ओरल हिस्ट्री के अंतर्गत मैं आपको एक अपना अनुभव बताता हूं। गिरमिटिया इतिहास को लेकर के लगातार अंग्रेजी इतिहासकारों ने लिखा कि भारत से मजदूर इसलिए गए गिरमिटिया बनके कि भारत में बहुत ज्यादा गरीबी थी और जातिगत शोषण था। अब इन दोनों ही तथ्यों को या इन दोनों ही वक्तव्यों को अगर हम तथ्य मान लें तो बात खत्म हो जाती है। लेकिन इतिहासकार होने के नाते मैं आपको ये उदाहरण देता हूं। मैं ट्रिनिडैड के अंदर वेस्ट इंडीज में एक बुजुर्ग व्यक्ति का इंटरव्यू ले रहा था जो कि तीसरी पीढ़ी से था भारत से गए हुए लोगों में से, और उसके पूर्वज जो हैं वो गिरमिटिया मजदूर बन के आए थे। तो मैंने पूछा कि भाई तुम्हारे परदादा जो हैं ये भारत से यहां गिरमिटिया मजदूर बन के क्यों आए? तो उसने जवाब दिया, वहां गरीबी थी इसलिए आए।
अब अगर मैं इस इंटरव्यू को यहीं खत्म कर दूं तो अंग्रेजों की बात सही साबित हो गई कि हाँ साहब, भारत में गरीबी थी इसलिए लोग चल के चले आए। लेकिन मैंने उससे आगे एक सवाल पूछा कि तुम्हारे दादा ने कभी यह बताया कि भारत में गरीबी क्यों थी? तो उसने जवाब दिया कि अंग्रेजों ने वहां जो हमारे भूमि व्यवस्था थी उसमें उलट पुलट कर दी थी, हमारे खेत छिन गए थे, हम मजदूर बन गए थे, कुछ हमारे रिश्तेदार जो सेना में काम करते थे देसी राज्यों की, उनकी सेनाएं खत्म की गई, तो उन पे भी कोई और तरीका नहीं था रोजगार का, गरीब हो गए, मजदूरी शुरू कर दी। तो इतिहास कुछ आगे बढ़ता है। और यही मैं बताना चाहता था कि ये एक कॉमन बात जो एक बुजुर्ग मुझे बता रहा है अपने पूर्वजों के बारे में कि भारत क्यों छोड़ के गए और फिर उसकी जिम्मेवारी किस पे डाल रहा है। लेकिन अंग्रेजी इतिहासकारों ने इस जिम्मेवारी को कभी नहीं लिया। अरे भाई, वो भारत जिसको आप ही सोने की चिड़िया कहते थे, जिससे आप ही व्यापार के लिए इतने उत्सुक थे कि भारत आने का रास्ता ढूंढ रहे थे, और वो भारत की अर्थव्यवस्था, भारत के उद्योग, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से पहले हैंडीक्राफ्ट जिसे हम बोलते हैं या सूत कर का उद्योग कहिए भारत का, कितना सशक्त था। तो फिर ऐसी क्या बात हुई कि अंग्रेजों का राज आते ही 50 साल के अंदर भारतीय इतने गरीब हो गए कि उन्हें मजदूरी करने के लिए दूसरे देशों में जाना पड़ा। और जाना क्या पड़ा वो तो मैं पहले आपको बता ही चुका हूं लेक्चर में कि किस तरीके से उनको जबरदस्ती लालच दे के, प्रलोभन दे के, झूठे वायदे करके ले जाया गया। तो इस गरीबी के भारत में कई कारण थे और सबसे बड़ा कारण था अंग्रेजों का शोषक राज, जो भारत के हर स्रोत का शोषण कर रहा था, चाहे वो कृषि हो, चाहे वो खनिज हो, चाहे वो कोई और उत्पाद हो, और चाहे भारत की जन संपदा हो, जिसे ह्यूमन रिसोर्स बोलते हैं आप आज।
और इसीलिए जब गुलामी खत्म हुई बगानों में, इनके जो औपनिवेशिक बगान थे, तो डूब गए थे, मर गए थे। अब उन पे वहां पे काम करने को लेबर ही नहीं थी, तो लेबर कहां से लाई जाए? तो भारत सबसे बड़ी जगह था। और भारत से जो भारत के गरीब लोग, इन्होंने गरीबी की उस पर जिनको पहुंचा दिया था इन्होंने, वो जो हैं प्रलोभन देके और इस तरीके की चीज़ों से लाए गए। लेकिन अपनी जिम्मेवारी से अंग्रेज़ों ने हमेशा अपने को बाहर रखा कि हमने भारत को गरीब बनाया। तो इससे बड़ा कोई नंगा नाच उपनिवेशवाद का नहीं देख सकता कि भारत गरीब था, लेकिन अंग्रेज़ों ने नहीं बनाया भारत को गरीब, अंग्रेज़ों ने नहीं लूटा भारत को। इसी में एक दूसरी बात और साथ जुड़ जाती है। गरीबी के साथ साथ दूसरा प्रोपेगेंडा उनका यह है कि साहब भारत से तो गरीब से गरीब इसलिए लोग आए कि भारत में जातिगत शोषण था, और जिसे वो लो कास्ट बोलते हैं, वो उत्पीड़ित थे ऊंची जातियों से, इसलिए वो भारत छोड़ के चले आए। सामाजिक अंतर्विरोध रहे हैं, लेकिन वो ये जिक्र नहीं करेंगे कि भारत में जजमानी व्यवस्था थी, भारत में भाईचारा व्यवस्था भी थी। और इसके साथ साथ ये जो मिथक इन्होंने फैलाया कि जातिगत शोषण की वजह से भारतीय छोड़ करके आए, तो उस मिथक को भी जो दस्तावेज हैं आर्काइव्स के, जो रिपोर्ट्स हैं, जो इमिग्रेशन रिपोर्ट्स हैं, जो जहाज में यात्रियों का रिपोर्ट है, कौन यात्री गए, वो अंग्रेजों के इस तर्क को भी झूठा साबित कर देता है। उदाहरण के लिए 1880 में ट्रिनिडैड के अंदर जो जहाज से मजदूर गए भारत से, उनमें 648 मुसलमान थे, 294 ठाकुर थे, क्षत्रिय और राजपूत थे इन ठाकुरों में। 274 जिन्हें अंग्रेजों ने चमार लिखा हुआ है, 255 अहीर, 175 ब्राह्मण, 128 कहार और 125 कुर्मी थे। अब यही आंकड़े साबित करते हैं कि अगर जातिगत शोषण की वजह से लोग गए यहां से, तो भाई फिर ये 175 ब्राह्मण क्यों गए, या 294 ठाकुर क्यों गए, या 648 मुसलमान क्यों गए? उनमें तो जाति व्यवस्था है ही नहीं। इससे बड़ी बेवकूफ़ी का इतिहास जो है, तथ्यों को छुपा करके बताना, ये औपनिवेशिक इतिहासकारों का ही कमाल है। एक और हमें जगह का आंकड़ा मिलता है वहीं पे ट्रिनिडाड में, सोकोरो एस्टेट्स का, सोकोरो बगान का, जहां काम करने वाले भारतीय मजदूरों में लगभग 80 ब्राह्मण थे, 68 क्षत्रिय थे, 27 वैश्य थे। और आगे सुनिए क्या उन्होंने वर्गीकरण किया हुआ है। 347 स्वच्छ शूद्र थे और 348 अस्वच्छ अनक्लीन शूद्र थे। तो फिर बताइए भाई कि ब्राह्मण क्यों मौजूद हैं यहां पे, या क्षत्रिय क्यों मौजूद हैं यहां पे, अगर जाति कारण है भारत से जाने का। अंग्रेजों ने पब्लिक में यह कभी नहीं बताया कि 1861 और 1871 की जो जनगणनाएं हुई, इनमें इन्होंने भारत के कई जो पारंपरिक समुदाय थे, नाई, धोबी, लोहार, तेली, इन सबको अंग्रेजों ने नीच जाति बना दिया, लो कास्ट कह के बना दिया, डिवाइड एंड रूल की अपनी नीति के तहत। और दूसरी तरफ मार्शल रेस बना दी कि जो अंग्रेजों के स्वामी भक्त थे वो मार्शल रेस है जी, और क्रिमिनल कास्ट बना दी, आपराधिक जाति बना दी कि जिन्होंने अंग्रेज का 1857 में विद्रोह किया, के खिलाफ विद्रोह किया था, वो सारे क्रिमिनल जाति हो गए।
और इसी प्रकार मैंने जो है इनके एक बड़े कैरेबियन के इतिहासकार हैं ब्रिंसले समरू, जो ये कहते हैं कि जो आए जहाज़ों से ये जन्म से ब्राह्मण नहीं थे, ये तो ब्राह्मण बाय शिप्स थे, ये शिप पे ब्राह्मण हो गए। और भाई साहब खुद लिखते हैं दूसरी जगह पे कि जो हिंदुस्तानी आए जहाज़ों के ऊपर वो जहाजी भाई बन गए और उन्होंने सब जात पात की जंजीरें तोड़ दी। तो ये जो कॉन्ट्रडिक्शन है हमें ध्यान में रखना चाहिए। और इस प्रकार का जो दुष्प्रचार ऐतिहासिक किताबों में निरंतर अंग्रेज करते हैं, अपने द्वारा किए गए शोषण को बचाने के लिए, अपने द्वारा झूठे वायदों को बचाने के लिए, अपने द्वारा जनता को उत्पीड़ित होने से बचाने के लिए जो ये झूठा इतिहास गढ़ा जाता है कि केवल भारत की गरीबी और जात पात की वजह से जो है लोग बंधुआ मजदूर बन के या ये Indenture Labour बन के दूसरे देशों में आए, ये मिथक अब टूटेगी। धन्यवाद। फिर मिलेंगे इसी श्रृंखला में प्रवासी भारतीयों को लेके एक और व्याख्यान के साथ।